हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं आपका फ्रेंड एस क्यू और मैं जिस मूवी के रिव्यू लेके आया हूं आज वो है bullet train. यार मूवी की बात करें तो मूवी एक action comedy twist and turn thriller movie है जिसमें पांच स्टोरीज चल रही हैं। मूवी स्टार्ट होती है जब एक बच्चे को छत से नीचे धक्का मार दिया जाता है। धक्का मारने की वजह ये होती है जो बच्चे का बाप है वो एक गैंगस्टर होता है कि और वो एक डॉन के लिए काम कर रहा होता है। तो किडनैपर जो है जो बच्चे को नीचे धक्का मार के फेंकता है छत से, बच्चे के बाप को यूज करता है डॉन को मारने के लिए। बाप को फिर एक मैसेज मिलता है कि अगर आप आंसर्स फाइंड आउट करना चाहते हैं कि किसने काम किया तो आपने इस जगह पहुंचना है। तो वो जहाँ पहुंचता है ट्रेन में, जहां पे उनकी मुलाकात इनसे होती है। अब बात करते हैं स्टोरी टू की। स्टोरी टू में दो एजेंट्स, एक का नाम जिसका लेमन है और दूसरे का नाम टेंजरीन है। उनको ऑब्जेक्टिव दिया गया है कि वो डॉन के बेटे को फाइंड आउट करके डॉन के पास सही सलामत पहुंचाएंगे। उसके साथ साथ जो ब्रीफ केस उनके पास है वो भी उन्होंने हैंड ओवर करना है डॉन को। अब बात करते हैं स्टोरी थ्री की, जिसमें एक अनलकी असैसिन जिसका कोड नेम लेडी बग है वो भी ट्रेन में जा पहुंचते हैं अपना मिशन ऑब्जेक्टिव पूरा करने के लिए। उनका मिशन ऑब्जेक्टिव ये है कि जो ब्रीफ केस दो एजेंट्स के पास है, लेमन टेंजरीन के पास है, उनसे उनको लेना है और वो अपने हैंडलर को देना है। स्टोरी फोर की बात करें तो ट्रेन में एक और एजेंट मौजूद है जो कि लेडी बग की जान के पीछे है। और स्टोरी फाइव में एक हिटमैन ट्रेन में आता है, वो भी लेडी बग की जान के पीछे आता है। ये पांचों स्टोरीज मैंने आपको बता दी और सारी स्टोरीज आपस से कैसे कनेक्टेड है, इसी पे पूरी मूवी है, इसी पे पूरा मजा है। और इसमें जो मूवी में कॉमेडी सीन्स हैं, जो एंटरटेनमेंट है, जो फाइट सीन्स हैं, वो देखने के काबिल हैं। और अगर आपको मूवी अच्छे लगे तो मुझे कमेंट सेक्शन ज़रूर बताएं और मुझे सपोर्ट करें ताकि मैं आपके लिए ऐसी movies और ले आ सकूँ।